नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारा YouTube channel Maverick automation में स्वागत है। आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम चेक करेंगे मैथमेटिकल फंक्शंस के बारे में। बेसिकली जो मैथमेटिकल फंक्शंस है वो कैलकुलेशंस के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। जहाँ पे भी हमें कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशंस की रिक्वायरमेंट है या कोई फॉर्मूला लगाना है PLC ladder logic के अंदर, then हम वहाँ पे मैथमेटिकल फंक्शंस का इस्तेमाल करेंगे। मैथमेटिकल फंक्शंस में जिस तरीके से हम नॉर्मल मैथमेटिक्स में करते हैं, जैसे 2 + 2 = 4, या ये कहें वेरिएबल 1 प्लस वेरिएबल 2 equal to variable 3। तो इसी तरीके से PLC के अंदर जो ब्लॉक मिलता है हमें मैथमेटिक्स का, उसमें एक सोर्स ए होगा, एक सोर्स बी होगा और एक रिजल्ट स्टोर करने के लिए डेस्टिनेशन होगा। वैल्यू 1 एंड वैल्यू 2 पे हम टाइमर या काउंटर की एक्यूमुलेटर वैल्यू या कोई सोर्स वैल्यू या कोई हम डेटा रजिस्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और डेस्टिनेशन पे हर समय हम एक फाइल लोकेशन का इस्तेमाल कर लेंगे। जनरली हम वहाँ पे एक डेटा रजिस्टर को स्टोर कराते हैं। तो जो मैथमेटिकल फंक्शंस हैं वो हमारे चार तरीके के मैथमेटिकल फंक्शंस हैं यहाँ पे: addition, subtraction, division and multiplication. तो इससे एडिशन में V1 plus V2 that is source A plus source B equal to destination. इसी तरीके से सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन ब्लॉक। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Let suppose कि अगर हमें कोई 16 बिट डेटा को एडिशन अगर कराना है तो हम यहाँ लिखेंगे ADD for addition. अगर सब्सट्रैक्शन कराना है तो SUB, multiply कराना है तो MUL और डिवाइड अगर कराना है तो DIV। तो ADD space D0 space D2 space D4। Compile करते हैं, रन। अब जैसे D0 के अंदर हम वैल्यूज रखते हैं, let suppose K5 and D2 में हम रखते हैं K34। अब जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे तो टोटल रिजल्ट एडिशन का हमें D4 में दिखाई देगा। ये है 16 बिट डेटा के लिए। अगर हमारे पास कोई 32 बिट डेटा है, अगर कोई 32 बिट डेटा है, then हम यहाँ पे लिखेंगे D for double integer ADD D6, D8 and D10।
कंपाइल करेंगे। D6 में एक वैल्यू रखते हैं 32 बिट में K900 and D8 पे एक वैल्यू रखते हैं हम K500 और स्विच ऑन करते हैं तो D10 में हमें रिजल्ट शो होगा 32 बिट डेटा। इसी तरीके से अगर हम किसी फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू का एडिशन करना चाहते हैं then हम यहाँ पे DE करेंगे, that is for the exponential और the real value या floating point value, ADD space D12, D14 and D16। Okay, compile करते हैं, रन करते हैं। अब जब हम यहाँ पे वैल्यू देंगे फ्लोटिंग पे तो F के साथ होगी F 1.23 and B14 पे F 7.45। ओके करते हैं तो अभी हमें जो रिजल्ट दिखाई दे रहा है वो फ्लोटिंग पॉइंट में नहीं दिखाई दे रहा, कांस्टेंट वैल्यूज या इंटीजर लेवल पे है। तो इस फॉर्मेट को चेंज करने के लिए हम व्यू पे जाएंगे, मॉनिटर डेटा में फ्लोट। तो जैसे ही हम फ्लोट करते हैं तो देखिए D12 की वैल्यू 1.23, D14 की वैल्यू 7.45, D16 में जो टोटल एडिशन है 8.68। तो अगर हमें 16 बिट डेटा, 32 बिट डेटा और फ्लोटिंग पॉइंट डेटा में एडिशन, सब्सट्रैक्शन या डिवीजन या मैथमेटिकल फंक्शंस करना है तो हम इन इंस्ट्रक्शंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। Thank you.